हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग ठीक होंगे, हम लोग भी ठीक है। तो ये ना मॉर्निंग का टाइम है, ना ये आफ्टरनून का टाइम है, ये बीच का टाइम है। दस से ऊपर बज रहे होंगे, ग्यारह, पौने ग्यारह ऐसे कुछ बज रहे होंगे। तो बाबू भी स्कूल चली गई है और हस्बैंड भी ऑफिस चले गए हैं। तो आज मैं अभी बेड सब साफ़ कर रही हूँ क्योंकि मेरा घर एकदम रोड के पास है तो बहुत जल्दी गंदा हो जाता है और बहुत धूल धूल होता है। तो आज मैं मैं सोच रही थी कि अपना बेड क्लीन करूँ और और मैं आज ब्रेकफास्ट बनाते हुए ये सब कोई वीडियो नहीं ली क्योंकि रोज़ मैं क्या, वही मैं सोची कि मैं आराम से वीडियो शूट करूँगी जब बाबू और हस्बैंड लोग चले जाएंगे, इसके बाद आराम से रिलैक्स होके तब मैं वीडियो शूट करूँगी। और सच पूछी तो मेरा मूड भी कुछ ठीक नहीं था, बहुत ऑफ था मूड। तो मैं गाना सुनकर अब काम कर रही थी और मैं जब गाना सुन के काम करती हूँ ना तो मुझे बहुत एनर्जी मिलता है, जैसे मैं टेंशन फ्री हो जाती हूँ। तो सबसे पहले मेरे जो चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें। आप लोग तो कुछ हेल्प ही नहीं करते हैं, आप लोग ना सब्सक्राइब करते हैं ना अपने फैमिली फ्रेंड्स को शेयर करते हैं। मेरा यही डेली लाइफ रूटीन है। हस्बैंड मेरे नौ साढ़े नौ बहुत होता है तो दस बजे तक ऑफिस चले जाते हैं। बाबू का तो अभी मॉर्निंग है तो छः साढ़े छः बजे वो स्कूल चली जाती है। और जब हस्बैंड ऑफिस चल जाते हैं तो मैं पूरा टाइम फ्री मतलब ये हो जाते, फिर मैं आराम से अपना घर का काम करती हूँ। अगर मुझे डीप क्लीनिंग करने का मन होता है तो मैं वो करती हूँ, नहीं तो मैं ऐसे ही ऊपरी ऊपरी मतलब कि रोज़ डीप क्लीनिंग क्या है, लेकिन हाँ घर के काम तो रोज़ होते ही हैं, जैसे झाड़ू पोछा बर्तन ये तो करने के लिए उषा आती है, लेकिन बेड साफ़ करना थोड़ा कभी कभी अपने लिए भी टाइम निकालना चाहिए निकालना चाहिए। तो आज मुझे लग रहा था कि मैं अपने लिए भी कुछ टाइम निकालूं, इसलिए रिलैक्स होके मैं काम कर रही हूँ। और अभी तो खैर बाबू बारह बजे तक आ जाती है, लेकिन हस्बैंड का कोई टाइमिंग नहीं है, वो कभी छः कभी सात, मतलब कोई टाइमिंग है ही नहीं उनका। ऑफिस जाने का टाइमिंग है पर आने का कोई टाइमिंग नहीं है। तो और आज मेरा सारा वीडियो, ये सारा वीडियो आज मेरा वॉइस ओवर ही होने वाला है क्योंकि मैं आज सिर्फ गाना सुनकर ही काम कर रही थी। और जैसे मैं बताई मेरा मूड कुछ ठीक नहीं था, थोड़ा मैं टेंशन में थी। तो मैं जब मैं टेंशन में रहती हूँ तो मुझे गाना सुनना बहुत पसंद है, चाहे वो कैसा भी। ये ज़रूरी नहीं है कि मैं टेंशन में हूँ, मैं Sad हूँ तो मुझे Sad सॉन्ग ही सुनना है। मैं रोमांटिक सॉन्ग या विदाई सॉन्ग, मैं जैसा भी सॉन्ग हो, मैं मुझे सॉन्ग गाना सुनना बहुत पसंद है। तो आप लोग टेंशन में रहते हैं तो क्या करते हैं ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में।
कि आप लोग टेंशन में रहते तो क्या करते हैं। और मैं टेंशन में रहती हूँ तो मैं बहुत कम बात करती हूँ, बहुत कम बोलती हूँ, क्योंकि जब तक मेरा माइंड फ्रेश नहीं होता तो मुझे मन नहीं करता है कि मैं बोलूँ, मैं कुछ भी, मैं मुझे हँसी भी नहीं छूटती है, पता नहीं क्यों। और फिर मैं अपने आप ठीक हो जाती हूँ, क्योंकि कोई तो मनाने आता नहीं है। और हस्बैंड को तो टाइम ही नहीं है। हस्बैंड तो हस्बैंड को तो टाइम ही नहीं है। वो बहुत कम टाइम दे पाते हैं फैमिली को। और और ऐसे अभी बहुत अच्छा अच्छा वीडियो भी आने वाला है तो आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे बहुत सारा वीडियो आने वाला है अच्छा अच्छा क्योंकि मेरे घर में बहुत बड़ा फ़ंक्शन होने वाला है तो वो सब भी मैं वीडियो शूट करूँगी और आप सब शेयर करूँगी। तो उसके लिए आपको मेरा वीडियो को मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और जो भी आप जैसा मेरे चैनल पे वीडियो देखना चाहते हैं, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं आपसे शेयर करूँगी, पूरा अपना कोशिश करूँगी कि मैं अच्छा से अच्छा आप सबसे अपना अपना लाइफ स्टाइल शेयर कर सकती करूँगी। लेकिन मेरा यही, ये कोई फेक नहीं है, कुछ नहीं है, मेरा यही लाइफ है। हस्बैंड ऑफ़िस जाने के बाद मैं मैं यही करती हूँ। मेरा मन करता है तो मैं डीपली क्लीन करती हूँ, नहीं मन करता है तो मैं नहीं करती हूँ। लेकिन बाकी तो जो काम रहते हैं वो तो करना ही पड़ता है, क्योंकि उषा सिर्फ़ उषा सिर्फ़ वही झाड़ू पोछा बर्तन के लिए आती है। और बाकी तो आ, बाकी तो अपने से करना ही पड़ता है। लेकिन वो उषा आती है तो मुझे मुझे थोड़ा सा मन भी लगता है और अच्छा भी लगता है, क्योंकि मैं फिर उसके साथ बैठती हूँ, उसके साथ चाय पीती हूँ। उषा के साथ मुझे बात करना बहुत अच्छा लगता है। सच पूछिए तो वो वो मेरी दोस्त की तरह है, उससे मैं बहुत रिलैक्स होके बात करती हूँ। अगर मुझे टेंशन होता है तो मैं उससे बात करती हूँ तो मेरा मूड ठीक हो जाता है, क्योंकि वो मेरी फैमिली मेंबर जैसी है। और टेंशन तो जानती है, हस्बैंड वाइफ में थोड़ा सा झगड़ा हो जाता है या फैमिली प्रॉब्लम, आप लोग समझ सकते हैं। मैं ये सब शेयर नहीं कर सकती हूँ आप लोग से, लेकिन ये सबके साथ होता है कि हस्बैंड वाइफ में थोड़ा सा टेंशन हो जाता है। कभी हो जाता है कि फैमिली टेंशन हो, प्रॉब्लम हो जाता है। तो वही सब अभी थोड़ा मोड़ा दिमाग में चल रहा है। और सही पूछे तो मुझे कोई कुछ बोल देता है तो मैं बहुत दिन तक सो, सोचते रहती हूँ, वो बात मेरे दिमाग से निकलता ही नहीं है, घूमता रहता है। और हाउस वाइफ लोग के साथ मुझे लगता है ऐसा ही होता है, क्योंकि जो वर्किंग लेडी नहीं होती हैं वो तो घर में ही जो भी काम करना होता है घर में ही करना होता है, और कहीं जाना नहीं, किसी के पास बैठना उठना नहीं, तो अकेले रहने पे यही होता है, दिमाग में बहुत तरह के बात घूमता रहता है। तो मेरे साथ तो अक्सर यही होता है, मुझे लगता है हाउस वाइफ के साथ ऐसा ही होता होगा जो अकेले ले, लेडी रहती हैं, जैसे हस्बैंड काम पे चले जाते हैं, बच्चे लोग स्कूल चले जाते हैं, तो थोड़ा सा तो होता ही है दिमाग को में थोड़ा सा आदमी सोचता ही है, क्योंकि खा वो कह, कहते हैं ना कि खाली दिमाग शैतान का होता है, तो वैसा कुछ होता है। तो मैं हस्बैंड के सामने एकदम रिलैक्स रहती हूँ, क्योंकि मेरे हस्बैंड को मेरा गुस्सा होना बिल्कुल पसंद नहीं है, और मैं मैं जहाँ गुस्सा होती हूँ तो मुझसे डबल वो गुस्सा हो जाता है, इसलिए मैं उनके सामने उतना जल्दी गुस्साती नहीं हूँ। लेकिन वो चले जाते हैं तो मुझे बहुत तब मैं अपना गुस्सा उतारती हूँ अपने आप पर, और मैं किस पे उतार सकती हूँ। तो आप लोग टेंशन में रहते हैं तो क्या करते हैं ज़रूर बताइएगा। मैं तो यही करती हूँ, मैं अपने काम में लगी रहती हूँ, दिमाग में तरह तरह के बात बात चलता रहता है, और मैं गाना भी सुनती हूँ। जब गुस्सा आती है तो मैं उस उससे भी बात करती हूँ। यही सब है और लाइफ में और क्या कर सकते हैं। तो आप लोग कैसे ज़रूर बताइएगा, और मैं क्या आप लोग से बताऊँ, क्या शेयर करूँ। मैं भी, मुझे लगता है कि मुझे भी कुछ करना चाहिए, क्योंकि मैं खाली बैठे रहती हूँ तो मुझे अपने आप अच्छा नहीं लगता है। तो तो मैं तो बाहर जाके कुछ कर नहीं सकती हूँ, सच पूछिए तो मैं बाहर जाके नहीं कुछ कर सकती हूँ, क्योंकि मुझे अपनी बेटी पे भी ध्यान देना पड़ता है। जिस माहौल में मैं रहती हूँ उस माहौल में मैं बाहर नहीं जाके वर्क कर सकती हूँ। मैं जो भी कर सकती हूँ घर में ही रह के कर सकती हूँ। तो मैं बहुत इसलिए मैं भी कुछ करना चाहती हूँ, और तब मैं अपना ब्लॉगिंग करती हूँ। मुझे ब्लॉगिंग करना बहुत पसंद है।
भले कोई मुझे लाइक पसंद करे ना करे, और बहुत लोग को मेरा ब्लॉगिंग करना, यूट्यूब पे वीडियो बनाना पसंद नहीं है, लेकिन मैं फिर भी मैं, मेरे हस्बैंड पूरा सपोर्ट करते हैं और मैं हस्बैंड और अपनी बेटी ही के चलते मैं अपना मैं वीडियो शूट कर पाती हूँ। जिस दिन मैं नहीं करती उस दिन मुझे हस्बैंड बहुत बोलते हैं कि आज क्यों नहीं की, तुम इसी तरह बिजी रह सकती हो। लेकिन जहाँ पे मैं दो साल से मैं यूट्यूब पे अपना वीडियो डालती हूँ, लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। मैं कभी कभी मैं बहुत निराश हो जाती हूँ बहुत ज़्यादा कि दो साल से अब तीन साल होने जा रहे हैं, तीन साल अब होने जा रहा है, लेकिन मेरे यूट्यूब पे कुछ नहीं हो रहा है। मुझे नहीं आता समझ में कि मैं क्या करूँ, मैं लाइफ में कुछ कर सकती हूँ कि नहीं कर सकती हूँ। जैसे कि हस्बैंड को टाइम नहीं मिलता है और बेटी मेरी अब एट्थ क्लास में चली गई तो उसका लाइफ अलग हो चुका है। तो मैं अपने लिए मैं अपनी बेटी को तो नहीं बोल सकती ना कि अपना कोचिंग, अपना ट्यूशन ये सब छोड़ दे, क्योंकि हाई क्लास में बच्चे चले जाते हैं तो थोड़ा सा उन लोग का भी प्रेशर बढ़ जाता है। पढ़ाई है तो कंप्यूटर कंप्यूटर क्लास है, कोचिंग है, ट्यूशन है, बहुत कुछ है। तो इसलिए और मेरे हस्बैंड तो दस बजे जाते हैं, मैक्सिमम दस बजे वो निकल जाते हैं, लेकिन कभी वो नौ, साढ़े नौ, लेकिन मैक्सिमम वो दस बजे तक निकल जाते हैं ऑफिस। और निकल फिर वो रात को छः बजे, पाँच बजे ऐसे वो ऑफिस से आते हैं। कभी पाँच बजे आ जाते हैं, कभी छः, कभी नौ, रात के नौ भी बज जाता है। तो जैसा काम रहता है वैसा वो करते हैं, इसलिए मैं उन पर भी ब्लेम नहीं डाल सकती हूँ, क्योंकि काम है तो करना ही है, चाहे कितना भी टाइम लगे। और मुझे टीवी देखना बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं खाली समय में, जैसे बहुत होता है कि खाली समय में लोग टीवी देख के टाइम पास करता है, मुझे टीवी देखना पसंद नहीं है। मुझे सिर्फ गाना सुनना पसंद है खाली टाइम में। और जैसे कि थोड़ा मेरे आँखों में प्रॉब्लम है तो मैं किताब भी उतना नहीं पढ़ती हूँ, और मैं ट्रीटमेंट भी करवा रही हूँ, पहले से बहुत अच्छा है, पहले से बहुत आँख में मेरे प्रोग्रेस हुआ है, लेकिन मैं किताब उताब उतना अभी डॉक्टर जैसे मैं मना किया है कि ज़्यादा अपने आँख पे जोर नहीं डालने के लिए, तो मैं उतना आँख पर प्रेशर नहीं डालती हूँ, इसलिए मैं उतना किताब उताब नहीं पढ़ती। और टीवी भी देखने में मेरा आँख में दर्द हो जाता है, इसलिए मैं टीवी नहीं उतना देखती हूँ। हाँ, लेकिन मैं यूट्यूब पे वीडियो डालना नहीं छोड़ूँगी नहीं छोड़ूँगी, मैं हार नहीं मानूँगी, चाहे कुछ भी हो जाए। आप लोग मुझे देखते हैं कब तक मुझे मुझे आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि मैं जानती हूँ कि सिर्फ आप ही लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं, और मुझे और मुझे नहीं लगता कि कोई मेरा फैमिली तो किसी को कोई सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन मेरे हस्बैंड का पूरा पूरा सपोर्ट है मुझे।
और जिस दिन मैं यूट्यूब पे वीडियो नहीं डालती, उस दिन मेरे हस्बैंड बहुत ही, बहुत टेंशन हो जाते कि आज क्यों नहीं डाली, क्योंकि मैं, जैसे मैं बताई कि दो से तीन साल मुझे हो गए हैं यूट्यूब पे आए हुए, मेरा कुछ नहीं होता। कभी कभी मैं बहुत टेंशन में जाती हूँ कि मेरा लाइफ में कुछ नहीं हो रहा है, मैं क्या कर मैं टाइम, मैं अपने को इतना बिज़ी रखना चाहती हूँ कि मुझे कुछ भी सोचने का या कुछ भी टेंशन लेने का मौका ना मिले, मैं कुछ भी ऐसा मौका लूँ, मैं कुछ भी ऐसा ना करूँ कि मुझे टेंशन हो, क्योंकि जानते हैं कि टेंशन लेने वाला बहुत लोग होता है और मुझे थोड़ा सा भी बात में बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाता है। तो आज मैं सोची कि अपना थोड़ा अपना केयर करूँ थोड़ा सा, तो मैं कभी कभार करती हूँ, ज़्यादा मैं नहीं कर पाती क्योंकि मुझे मन नहीं करता है। ऐसे मैं मैं थोड़ा सा टाइम निकालूँ तो मैं अपने लिए रोज़ स्किन केयर, हेयर केयर कर टाइम निकालूँ तो टाइम क्या, मेरे पास तो टाइम ही टाइम है। मैं चाहूँगी, अगर चाहूँगी तो मैं रोज़ अपना स्किन केयर, हेयर केयर कर सकती हूँ, लेकिन मैं नहीं करती हूँ। मैं कभी-कभी मैं पता नहीं मुझे क्या हो जाता है कि मुझे कुछ करने का मन नहीं करता है, लगता है कि मैं चुपचाप से बैठे रहूँ, मैं कुछ ना करूँ। और और क्या बोलूँ मैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि, लेकिन कभी-कभी कुछ करने को मन नहीं करता है, लगता है ऐसे ही मैं बैठी रहूँ। और लेकिन आपके करने मन से तो चलता नहीं है, आपको तो जो काम है वो तो करना ही पड़ता है। तो आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगता है ज़रूर बताइएगा। I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता होगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए ज़्यादा कुछ करना थोड़े ना है, रेड बटन है उसको प्रेस कर देना है। तो आप लोग पता नहीं सिर्फ वीडियो देख कर छोड़ देते हैं। सिर्फ एक सब्सक्राइब, एक ही बार सब्सक्राइब करना पड़ता है और सब्सक्राइब करने के लिए कोई पैसा नहीं लगता है, कुछ नहीं लगता है। और मैं हज अपने सच पूछिए तो मैं अपने हस्बैंड का मदद करना चाहती हूँ, मैं अपने हस्बैंड का हर चीज़ में हेल्प करना चाहती हूँ, क्योंकि जेंट्स लोग जितना टेंशन में, जितना प्रेशर में रहता है, उतना मुझे नहीं लगता कि हाउस जो हाउस वाइफ होंगी वो ज़्यादा टेंशन में रहती होंगी या प्रेशर में रहती होंगी, लेकिन जिसको बाहर से कमा के लाना पड़ता है वो ज़्यादा वो ज़्यादा टेंशन में रहते हैं। और मेरे हस्बैंड तो कुछ मुझसे ज़्यादा चीज़ शेयर नहीं करते हैं, वो टेंशन वाला ज़्यादा मुझसे शेयर नहीं करते हैं क्योंकि मैं तुरंत टेंशन में हो जाती हूँ, इसलिए वो मुझे बहुत कम ही कभी-कभी कभी-कभी बताते नहीं तो अक्सर वो मुझे टेंशन वाला चीज़ नहीं बताते हैं।
तो यहाँ पे मैं कपड़ा फोल्ड कर रही हूँ और मैं वही धोया हुआ कपड़ा दो दिन में, रोज़ आजकल कपड़ा वाश नहीं करती हूँ, दो दिन, तीन दिन बीच करके मैं कपड़ा वाश करती हूँ। तो यहाँ मैं फोल्ड कर रही हूँ और फोल्ड कर कर के मैं रख रही हूँ और बाबू सब सब अपने अपने जगह पे रख रही है। तो कपड़ा फोल्ड करके रखना भी बहुत बड़ा टास्क टास्क है, बहुत बड़ा, क्योंकि कपड़ा डेली का अलग रखना, प्रेस वाला अलग रखना और जो गोदरेज में रखना उसको अलग रखना, और ये सब चीज़ बड़ी बहुत बड़ा टास्क है। तो मुझे सबसे बोरिंग काम लगता है कपड़ा समेटना, लेकिन क्या कर सकते हैं, वो भी करना ज़रूरी है, नहीं तो कपड़ा ऐसा ही फैला रहेगा। तो ये तो मुझे लगता है ये तो लाइफ का एक पार्ट ही है, हर दो दिन तीन दिन पे कपड़ा समेटना रखना। और मैं गर्मी के दिन में मैं रोज़ कपड़ा नहीं धोती हूँ, हर दो दिन तीन दिन बीच करके मैं कपड़ा धोती हूँ। और जो हैंड वाश रहता है वो तो रोज़ नहाने के बाद मैं तुरंत धो लेती हूँ, लेकिन ए, लेकिन जो वॉशिंग मशीन में धोना रहता है वो मैं दो दिन, तीन दिन बीच करके मैं धोती हूँ। तो आप लोग कैसे करते हैं ज़रूर बताइएगा। अब और जब कोई और रखने वाला जैसे मैं फोल्ड कर कर के दे रही हूँ और बाबू अपने अपने जगह पर रख रही है तो उससे और आसान पड़ता है, नहीं तो फिर फोल्ड करिए, फिर रखिए, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो मुझे लगता है मुझे कपड़ा फोल्ड करने में और रखने में आधा घंटा से ज़्यादा लग जाता है। धीरे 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 धीरे, और मैं जल्दी जल्दी काम नहीं कर पाती हूँ, मैं धीरे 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 काम करती हूँ। और यहाँ उषा आ गई है तो हम लोग चाय पी रहे हैं। तो यहाँ हम लोग चाय पी रहे हैं और वो आ गई है तो अब मैं थोड़ा सा, मैं कब से लग रहा था कि कब उषा आएगी और मैं उससे बात करूँगी। तो वही उषा आई, थोड़ा सा हम लोग बात उत किए, चाय पिए। अब मैं गर्मी हो या ठंडा, मुझे चाय पीना अच्छा लगता है। हाँ लेकिन ठंडा में थोड़ा क्वांटिटी ज़्यादा होता है चाय का, और गर्मी में थोड़ा सा कम होता है, लेकिन मुझे चाय चाहिए ही। तो आज का वीडियो मेरा सारा वॉइस ओवर ही है, कोई वॉइस ओवर करने का रीज़न यही है कि मैं सिर्फ वीडियो लगा के और मैं बैठ गई थी और तो ये इसलिए मैं वॉइस ओवर ही कर दी हूँ। और यहाँ मैं फ्रिज क्लीन कर रही हूँ, ऐसे मुझे अब अंदर से भी फ्रिज क्लीन करना है तो, लेकिन मैं अभी बाहर से कर रही हूँ। इतना धूल हो जाता है ना रोड पे घर रहने से, यही होता है कि बहुत धूल हो जाता है, बहुत धूल। तो इधर पूरा एकदम धूल धूल हो गया है। मुझे बहुत अभी अभी किचन साफ़ करना है, किचन में भी बहुत ज़्यादा डस्ट हो गया है, किचन मुझे भी धोना है। और यहाँ अचानक से मेरे हस्बैंड और बाबू का, बेटी का मेरे बाहर खाने का प्रोग्राम बन गया। तो शाम हो रहा है, छः बजने जा रहे हैं, तो हम लोग जा रहे हैं वही। यहाँ आजकल छः, साढ़े छः, सात बजते बजते सब चीज़ बंद हो जाता है, इसलिए हम लोग छः बजे अचानक से मेरे हस्बैंड बोले, बाबू भी, कि बाहर आउटिंग करने चलते हैं। तो आज हम लोग रेस्टोरेंट में आए हैं और डिनर करने के लिए। तो हम लोग डिनर, तो मुझे तो जाने का मन नहीं कर रहा, क्योंकि जैसे जैसे शाम होती है पता नहीं क्यों मुझे बहुत आलस टाइप का होने लगता है। तो मैं वही, मुझे जाने का मन नहीं था, लेकिन बेटी के चलते जाना पड़ा। और हस्बैंड तो कभी कभार ही बोलते हैं, नहीं तो वो तो ज़्यादा बोलते नहीं हैं बाहर जाने के लिए। तो ये हम लोग का डिनर आ गया। इस पहले स्टार्टर स्टार्टर में वही बेबी स्वीट कॉर्न मेरी बेटी को बहुत पसंद है तो वो मंगाई थी स्टार्टर। इसके बाद लंच सॉरी इसके बाद डिनर आया था। तो डिनर में भी अच्छे नान और चिकन रारा और बिरयानी, यही यही सब था डिनर में। क्योंकि रेस्टोरेंट जाने का मतलब है कि वेज नहीं नॉन वेज ही खाना मतलब कि वेज मेरे हस्बैंड को रेस्टोरेंट में वेज खाना बिल्कुल पसंद नहीं है नॉन वेज ही ज़्यादा खाना पसंद है। तो इसलिए मैं रेस्टोरेंट जाती हूँ तो ज़्यादा मैं नॉन वेज ही मंगाती हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड वेज मन से नहीं खाते हैं। तो यही प्रॉब्लम है और क्या कर सकते हैं। तो आप लोग देख तो अच्छा भी लगता है कुछ फैमिली टाइम स्पेंड कभी कभी तो हस्बैंड को टाइम मिलता है तो फैमिली टाइम स्पेंड करते हैं। और यहाँ हम लोग, अभी हम लोग कुछ कोल्ड ड्रिंक मॉकटेल टाइप का मंगवाया और मॉकटेल टाइप का ही, मॉकटेल टाइप बाबू को पीने का मन था, उसको तो आइसक्रीम, मॉकटेल ये सब बहुत अच्छा लगता है। तो लास्ट में हम लोग ये भी मंगवाए थे पीने के लिए। मुझे तो कोई ख़ास नहीं लग रहा था, लेकिन मेरे हस्बैंड को अच्छा लगता है। और यहाँ अब हम लोग आ, वापस आ रहे हैं। तो वापस आते समय हम लोग वॉकिंग करते वॉकिंग में आ रहे थे, क्योंकि गाड़ी हम लोग दूसरे जगह लगा के और हम लोग वॉकिंग चल के हम लोग चल रहे, चल के जा रहे थे घर। और देख सकते हैं अंधेरा कितना है। और अभी रोड बन रहा है तो बहुत रोड ख़राब है।